असलाम लीकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों इदुलजा यानी बड़ी इत करीब आ चुकी है और अब आपको हर तरफ कुरुबानी के जानवर देखने को मिलेंगे ये भोले भाले और तंदुरुस्त नजर आने वाले जानवर वैसे तो खूबसुरत और मसूम तो होत दोस्तों वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा नमबर फाइफ दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो में देखें कि एक अनाड़ी कसाई जो बैल को गिराने के लिए रसी डालने के लिए नीचे की तरफ जुकता है तो ये बैल इस कसाई के मूँ पर इतनी जोरदार किक म खड़ा होता है लेकिन थोड़ी ही देर में एक बेवकूफ कसाई जो लोगों को दूर करते हुए बैल की तरफ बढ़ता है और अपना समान यहनी छुडियां वगरा बैल की सामने ही जाकर रख देता है और जैसे ही बैल के करीब जाता है तो बैल इसका क्या हाल करता है ये आप इस वीडियो में खुद ही देख लें अब है वह तरह दो रहां है जो आए जबसकी दो नहीं है जो अब वह दो अधारी कि इस अधी अधी बेकित अधी जोगों है जो जो टेली है कि अधी आधी आधी दोस्तों आप ज़रा इस चचा को देखें जो दिखने में इस बैल का मालिक लगता है वैसे तो आम दिनों में ये बैल इसके साथ खुश होगा लेकिन इद वाले दिन इसका मालिक जैसे ही इसकी रसी पकड़ के आगे बढ़ता है तो इसका बैल इसे दिन में तारे दिखा देता है नमबर टू दोस्तो ये वीडियो कराची की है और इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक बज़ूर्ग कसाई इस बैल को कंट्रोल करने के चकर में चकर लगाते लगाते खुदी रसी में फंस जाता है और बैल इस पर हमला कर देता है इसी दुरान एक शक्स हीरो पंती दिखाने के लिए बैल को पकड़ने के लिए आता है और वो भी बैल की रूसली स्टाइल किक का मज़ा चकता है और बैल इनके हाथों से निकल कर भाग जाता है नमबर वन दोस्तो पाकिस्तान एक ऐसा मुलक है जहां कुछ भी हो सकता है यहां आप गाये को बाइक पर घूमते हुए भी देख सकते हैं और बड़ी वजनी वजनी गाड़ियां भी उठाते हुए देख सकते हैं इस वीडियो को देखें जरा यहां बैल किस तरह पहले बाइक वाले को टकर मारता है और फिर बिचारे साइकल पर जा रहे बाबा जी को भी टकर मारकर साइकल से गिरा देता है दोस्तों यह जानवर वैसे तो बहुत मसूम और भोले बाले होते हैं लेकिन जब इनका दिमाग खराब हो जाए तो फिर यह सामने वाले को दिन में तारे दिखा देते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ